हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ सूखे छोले की रेसिपी, जो कि भटूरों के साथ मिलते हैं मार्केट में। और ये छोले बिल्कुल मैंने मार्केट जैसे ही तैयार किए हैं और इसी की रेसिपी आज आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मैंने छोले ले लिए हैं, जो सबसे मोटे वाले छोले आते हैं ये वो छोले हैं, और इन्हें मैंने रात भर भिगो कर रख दिया था फूलने के लिए। और अब मैंने अच्छे से धोकर इन्हें कुकर में डाल दिया है उबालने के लिए। इनमें मैंने सिर्फ नमक डाला है उबलते टाइम और पानी भी ज़्यादा नहीं डाला है। आधी किलो छोले में लगभग मैंने दो से ढाई गिलास पानी डाला है। अब मैंने कुकर में तीन से चार सीटी लगाने के बाद आधा घंटे तक बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर इन्हें धीमी धीमी आंच पर पका दिया। ये देखिए छोले हमारे बहुत ही अच्छे उबले हैं। इसी तरीके छोले उबाले हैं जो कि बीच से खिल जाएं। जब तक छोले अच्छे नहीं उबलते तब तक हमारे छोले की सब्ज़ी बढ़िया नहीं बनती है। तो ये मैंने ले ली है मोटे मोटे काट के टमाटर। इसमें डाल दिया मैंने थोड़ा सा करी पत्ता, दो डाल दिए हैं साबुत लाल मिर्च, आधी चम्मच डाल दिया है मैंने साबुत जीरा, थोड़ा सा डाल दिया सफ़ेद नमक, थोड़ा सा डाल दिया धनिया पाउडर, थोड़ा सा काला नमक। देखिए नमक इतना डालना है जितना कि टमाटर के मसाले में ज़रूरत है। और ये डाल दिया है मैंने उबले हुए चने। थोड़े से चने डाल देने से मसाला बहुत ही अच्छा बनेगा हमारा। तो अब ये मसाला हमने तैयार कर लिया है, देखिए पेस्ट बना लिया है मसाले का। अब फटाफट से हमारे छोले दस मिनट में रेडी हो जाएंगे। तो ये मैंने लोहे की कढ़ाई ले ली है, इसमें चढ़ा दूंगी थोड़ा सा सरसों का तेल। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद देखिए चिकनाई थोड़ी सी एक्स्ट्रा ही डालिएगा, क्योंकि सूखे छोले में थोड़ी सी चिकनाई एक्स्ट्रा ही डलती है। तो अब इसमें सिर्फ हमें कुछ नहीं डालना है, ये पेस्ट डाल देना है, ना ही साबुत जीरा डालना है, हींग कुछ नहीं डालना है। जो सामान हमने डाला था वो सब मसाले में डाल लिया है। तो अब सिर्फ हमें ये भून लेना है अच्छे से। जब ये मसाला अच्छे से चिकनाई छोड़ देगा तो उसके बाद डाल देंगे हमें इसमें छोटी हेड का पाउडर। अब ये देखिए मसाला हमारा तैयार हो गया है। तो इसमें डाल देंगे हम ये छोटी हेड का पाउडर है। ये मैंने मसाला तैयार करके रखा हुआ है छोले में कलर लाने के लिए। तो इसे डालते ही देखिए एकदम से कलर हमारे मसाले का चेंज हो जाएगा और हमारे छोले बिल्कुल मार्केट के जैसे कलर के हो जाएंगे। तो मैं छोले में उबलते टाइम चाय पत्ती का पानी कुछ नहीं डालती हूँ। मैं जब भी छोले बनाती हूँ कलर के लिए उसमें छोटी हेड का पाउडर ही डालती हूँ। उसके दो फ़ायदे होते हैं, एक तो छोले गैस नहीं बनाते हैं और दूसरा ये कोई भी नुकसान नहीं देता है बिल्कुल भी। तो अभी ये मसाला हमारा तैयार हो गया है। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो ये मैंने गरम मसाला डाल दिया है थोड़ा सा। आप अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। ये देखिए ये मसाला तैयार है। तो अब इसमें डाल देते हैं छोले।
तो छोले डाल दिए हैं मैंने। अब अच्छे से चलाने के पाँच मिनट तक गैस चालू रखनी है हमें सिर्फ अपनी, और पाँच मिनट तक गैस चलाने के बाद छोले अच्छे से मिक्स करके इसमें हमें पानी नहीं डालना है बिल्कुल भी। ये जो ग्रेवी है इसी ग्रेवी को अच्छे से पका देना है छोले के साथ। अभी ये थोड़े से देखिए इस तरीके के हो गए हैं। तो जब आप इन्हें ढककर बंद करके रख देंगे तो बिल्कुल प्रॉपर हलवाई वाले स्टाइल के छोले ये तैयार होंगे और खाने खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए एक बार ये रेसिपी। भटूरे के साथ जब भी छोले बनाएं तो इसी तरीके से बनाएं। तो ये देखिए ये अब पाँच मिनट हो गए हैं, हमारे छोले तैयार हो गए हैं। तो सबसे लास्ट में डाल दूंगी मैं इसमें थोड़ा सा कटा हुआ अदरक और ये हरी मिर्च। तो देखिए अब मैंने लोहे की कढ़ाई से साथ के साथ इन्हें निकाल लिया है सर्विंग बाउल में। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा।